हेलो फ्रेंड्स मैं जया लाइटा सोल्स मैं आपका स्भागत करती हूँ आज मैं आपको एवल्यूशन जीगू सिंबल के बारे में बताऊंगी इसे हम यहां से स्टार्ट करते हुए अपवर डिरेक्शन में लेके जाएंगे एंड यहां पे यह कव ले जाके ही ज़सी कर चैने वह पिंक कलर और अप्सिडियन से स्ट है यह एवलीशन सिंबल है हमारे पर्शनल ग्रॉथ को रेफर करता है यह स्टार्ट पर्शनल ट्रमापकी इंडर बहुत questions चल रहे हो कि who am I, मैं कहां जा रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ या मुझे किस तरफ जाने चाहिए, कौन सा पात मेरे लिए correct है mind में जब बहुत ज्यादा questions हो, आत्ममंथन चल रहा हो उस समय ये symbol बहुत हथ अच्छा है use करने के लिए क्योंकि आपके अंदर जो questions, जो fight चल रही है, mind और heart की fighting चल रही है उसमें से जो correct path choose करना है, कहां जाना है, कैसे जाना है वो सब identify करने के लिए symbol बहुत अच्छा है because ये आपकी personal growth में बहुत help करता है and आपके soul को expand होने में help करता है means personal growth as well as expansion of the soul इन दोनों चीज़ों में ये symbol बहुत helpful है ये symbol अपने को help करता है कि हमारा जो inner voice है, जो truth है वो सुनने की ability हमारी strong होए ठीक है, और उसके according हम life में actions ले सके means और actions ले सके और हमारे life में upward move ahead हो सके means हमारे life में progressive way में, forward way में, upward way में आगे बढ़ सके ठीक है, जब बात personal growth की आती है तो definitely जो बहुत ज्यादा pain देखा होगा जिसने life में जो बहुत happy होगा उसको ध्यान भी आएगा कि personal growth चीज क्या होती है जब आपकी life में बहुत ज्यादा pain हो बहुत ज्यादा तकलीफ में उस समय आप का ध्यान personal growth इन सब concepts पे जाता है, so be happy कि आप यह सब चीजों में ध्यान जा रहा है means आप evolve होने के लिए try कर रहे हैं, ठीक है? आपके life इदी बहुत ज्यादा painful है या रही है, so be with it and उसमें से आप evolve होने का try करिए यह symbol आपको उसमें बहुत help करेगा, it's like कोई भी situation कभी भी हमेशा एक सी नहीं रहती है कभी अभी pain है तो वह pain कभी न कभी दूर होना ही है, you have to go with the flow and उसमें से जो तकलीफ चल रहे हैं उसमें से आपको beautifully खुद को evolve करके उपर उठा के लेके आना है it's like जब एक beautiful यह जब कोई baby born होता है, so कितना एक मदर कितना pain देखती है बट वो जो baby आता है उसे देखके mother के सारे pain साइड हो जाते हैं जो happiness एक mom के face पे आती है वो unexplainable है same way आपका जो soul जो reborn हो के आएगा उस pain जो भी आपके life की situations चल रही है उसमें से उन pain में से जो beautiful growth होगी आपके soul की वो देखके आप खुद भी surprise होंगे and after few years जब आप पलट के देखेंगे तो आपको लगेगा कि मैं कितना उपर grow करके आ चुका हूं या आ चुकीगी so यह symbol आपको spiritual level पे आपके as a personal level पे आपको growth में यह symbol बहुत help करेगा इसे बनाने का तरीका सेम है आप palm के front या back नहीं पर भी बना सकते हैं body care left area में बना सकते हैं hidden area में या फिर आप F4 size के paper में draw करके रख सकते हैं आपके meditation area में यह symbol बना सकते हैं since यह personal growth के लिए है so यह बहुत helpful रहेगा आपको आपके questions को find एक way find out करने में and उसके बाद आपके pillow के नीचे भी रख सकते हैं या फिर आपके meditation जो area होगा यह आप wall पे painting करते हो या करवा सकते हो so इसे wall पे paint करवा के भी रख सकते हैं thank you